video par views लाने के लिए सबसे ज़्यादा क्या इंपॉर्टेंट है? आखिर बड़े यूट्यूबर के वीडियो पर इतने ज़्यादा व्यूज कैसे आते हैं? कौन सा ट्रिक ये लोग यूज करते हैं जिससे कि उनके वीडियो पर इतने ज़्यादा व्यूज आते हैं? तो आज की इस वीडियो में मैं आपको पांच सीक्रेट बताने वाला हूं जिसको फॉलो करके बड़े यूट्यूबर जो है अपने वीडियो में इतने ज़्यादा व्यूज लाते हैं। और अगर आप भी इस सीक्रेट को यूज करते हैं, अपनी वीडियो में यूज करते हैं, तो शायद आपके भी वीडियो पर व्यूज बढ़ सकते हैं। तो आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा और जो लोग चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा। तो चलिए अब वो सीक्रेट जानते हैं कि आखिर में वो सीक्रेट कौन सा है। तो भाई देखो, जो बड़े यूट्यूबर हैं वो दो चीज़ पर ज़्यादा फोकस करते हैं। पहला है थंबनेल और दूसरा है ऑडियंस रिटेंशन, ठीक है। लेकिन जो न्यू यूट्यूबर है जिनके चैनल पर सब्सक्राइबर्स कम है, उनको दो नहीं बल्कि पांच चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए, तभी उनका चैनल ग्रो होगा। तो सबसे पहला है टाइटल। टाइटल में आपको क्या लगाना है, दूसरा है थंबनेल, तीसरा है टैग्स, चौथा है डिस्क्रिप्शन और सबसे लास्ट में पांचवा है ऑडियंस रिटेंशन। अगर आप इन पांच चीज़ों को सही कर लेते हैं तो आपकी वीडियोज पर भी डेफिनेटली व्यूज बढ़ने लगेंगे। अब बड़े यूट्यूबर दो चीज़ों पर ही फोकस क्यों करते हैं? क्योंकि उनके चैनल पर सब्सक्राइबर बेस बना होता है, तो वो कोई भी वीडियो डाले सब्सक्राइबर के कारण स्टार्टिंग के व्यूज आ जाते हैं, इसलिए वो ज़्यादा क्लिक के लिए थंबनेल पर ज़्यादा फोकस करते हैं। थंबनेल को क्लिकबेट बनाते हैं जिससे कि उनके वीडियो पर ज़्यादा क्लिक आए। और दूसरा ऑडियंस रिटेंशन पर फोकस करते हैं, क्योंकि यदि उनके वीडियो पर ज़्यादा देर तक लोग रुकेंगे तो वीडियो का इम्प्रेशन बढ़ जाएगा और इम्प्रेशन बढ़ने से व्यूज काफ़ी ज़्यादा आता है। लेकिन न्यू यूट्यूबर के साथ बिल्कुल भी ऐसा नहीं होता, क्योंकि सब्सक्राइबर कम रहने के कारण स्टार्टिंग के व्यूज बहुत कम आता है। तो अब बात ये आती है कि आखिर में न्यू यूट्यूबर अपने चैनल पर व्यूज कैसे लाएं, कौन सा सीक्रेट यूज करें। तो देखो, सबसे पहले तुम्हें सर्चेबल टॉपिक को फाइंड करना है और उसी टॉपिक पर वीडियो बनाना है, क्योंकि सर्चेबल टॉपिक पर वीडियो बनाने से लंबे समय तक आपके वीडियो सर्च में आएगा और सर्च में जब तक आएगा तब तक आपके वीडियोज पर लगातार व्यूज बढ़ते रहेंगे। और दूसरा है थंबनेल। थंबनेल में जो आप टेक्स्ट लिख रहे हो उसमें सस्पेंस क्रिएट होना चाहिए, ठीक है। उसका जो कलर, फॉन्ट, टेक्स्ट ऐसा लिखना होगा जिससे कि आपका थंबनेल जो है क्लिकबेट बन जाए, लोग आपके थंबनेल को देखकर क्लिक करने पर मजबूर हो जाए, तभी जो है आपके वीडियोज पर व्यूज बढ़ेंगे। तीसरा में क्या है? तीसरा में है टैग्स। तो देखो, टैग्स में आपको कहाँ से लाना है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको YouTube से लेना है। YouTube में सर्च करोगे, उससे रिलेटेड जो भी टाइटल है उसको आपको टैग्स में लिखना है। टैग्स में आप 500 वर्ड तक लिख सकते हो, तो आप जो है पूरा लिखना। बहुत लोग क्या करते हैं, कम लिखते हैं, 200 वर्ड, 150 वर्ड, 300 वर्ड लिख के छोड़ देते हैं, लेकिन आप ऐसा बिल्कुल भी मत करना, आप यहाँ पर 500 वर्ड तक लिखना। अब बात करते हैं डिस्क्रिप्शन की। तो डिस्क्रिप्शन में सबसे पहले आपको वीडियो का टाइटल लिखना है। जो आपने वीडियो में टाइटल लगाया है, ठीक, उसको कॉपी करके आपको डिस्क्रिप्शन में लगा देना है।
उसके बाद जो आपने टैग्स लगाया है वो टैग्स को भी कॉपी करके आपको डिस्क्रिप्शन में लिखना है। लेकिन ध्यान रहे, जब भी आप टैग्स को डिस्क्रिप्शन में लिख रहे हैं तो आपको कॉमा कॉमा देकर नहीं लिखना है। आपको क्या करना है, आपको एक के नीचे एक, एक के नीचे एक ऐसे करके लिखना है, तभी आपका जो है डिस्क्रिप्शन सही से लिखा जाएगा। और क्या करना है, और भी आपको डिस्क्रिप्शन में जो लोग सर्च कर सकते हैं, जो टाइटल आपने लिखा है उससे रिलेटेड काफ़ी सारे कीवर्ड्स डाल सकते हो। डिस्क्रिप्शन में आप 5000 वर्ड्स तक डाल सकते हो, तो आप वहाँ पर 3000 4000 डालना। ये ऐसा नहीं हो कि बस टाइटल को कॉपी किया और टैग्स को कॉपी किया और वहाँ पर अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, ऐसा नहीं हो। डिस्क्रिप्शन में आप बहुत ज़्यादा लिखना, साथ में आप डिस्क्रिप्शन में हैशटैग भी यूज करना, क्योंकि अभी के टाइम में हैशटैग से भी आपकी वीडियो पर काफ़ी ज़्यादा व्यूज आते हैं, आपके वीडियो जो है ज़्यादा देर तक सर्च में रहती है। अब बात करते हैं सबसे लास्ट, ऑडियंस रिटेंशन। अब ये क्या है? ऑडियंस रिटेंशन का मतलब है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा देर तक लोगों को अपने वीडियो पर रोक के रखें। अब इसका 2 से 3 तरीका है। तो सबसे पहला तरीका मैं बताता हूँ, या तो अपने वीडियो में इस तरीके से सस्पेंस क्रिएट कर दो कि लोग आपके वीडियो में एंड तक देखते रह जाए, एंड तक वो आपके वीडियो को देखते रहें। जैसे कि बहुत लोग क्या करते हैं, एक सस्पेंस क्रिएट कर देते हैं तो एक स्टोरी टाइप की बन जाती है और उस स्टोरी टाइप की देखते देखते जो है कब वीडियो एंड हो जाती है उनको खुद नहीं पता चला। तो इस तरीके से आपको अपने वीडियो में सस्पेंस क्रिएट करना है। दूसरा क्या करना है, या तो आप अपने वीडियो में सस्पेंस क्रिएट नहीं कर पा रहे हो तो आप इस तरीके से उसको एडिट कर दो, इतना ज़्यादा उसमें एनिमेशन लगा दो कि लोग आपके वीडियो के जो एनिमेशन है, जो एडिटिंग है, उसको देखते रह जाए। ठीक है, मतलब पूरे तरीके से कहने का मतलब मेरा क्या है कि आप किसी भी तरीके से अपने वीडियो बनाओ, बस इत, इतना ध्यान रहना चाहिए कि जो लोग आपके वीडियो पर आ रहे हैं वो आपके वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देर तक देखें। 5 मिनट का वीडियो है तो लोग अगर आपके 2 से 3 मिनट 4 मिनट तक अगर आपकी वीडियो को देख रहे हैं तो ऑडियंस रिटेंशन बहुत ही अच्छा रहेगा। और अभी के टाइम में अगर आपके वीडियो पर ऑडियंस रिटेंशन अच्छा है तो समझ लो कि आपकी वीडियोज को वायरल होने से कोई नहीं रोक सकता, आपकी वीडियोज पर व्यूज आने से कोई नहीं रोक सकता। तो आपको जो सबसे पहला फोकस करना है वो है आपका ऑडियंस रिटेंशन। आप कितना देर तक अपने ऑडियंस को अपने वीडियो पर इंगेज कर पाओगे। अगर ये चीज़ें आपने सीख ली तो YouTube में आपको ग्रो होने से कोई नहीं रोक सकता। तो अगर आप भी नए यूट्यूबर हैं, अगर आप भी YouTube पर नए नए वीडियो डाल रहे हो तो आपको जो है ये 5 चीज़ें सही करनी होगी। अगर आप ये 5 चीज़ों को सही कर लेते हो तो यकीन मानो मेरा, आपको YouTube पर ग्रो होने से कोई नहीं रोक सकता। अभी के टाइम में बहुत सारे यूट्यूबर जो है नए नए आ रहे हैं जो कि एडिटिंग की हेल्प से, वॉइस की हेल्प से वो जो है अपने चैनल को जल्दी से जल्दी ग्रो कर पा रहे हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जो लोग चैनल पे नए हो और आगे भी इसी तरीके का यूट्यूब से रिलेटेड वीडियो देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा। तो फिर चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। अभी के लिए जय हिंद, जय भारत।